कुछ दिनों पहले हमने चैनल पे एक लॉन्च इवेंट किया था जिसमें नया चैनल का नेम और नया लोगो हमने लॉन्च किया था। उस सेशन में मैंने आपको बताया था कि मैंने bank job को छोड़ दिया है। तो बहुत सारे सवाल इसी के ऊपर आने लगे मेरे पास में और फ्रिक्वेंसी काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है फिलहाल कि सर आपने क्वांट सेक्शन कैसे तैयार किया था, रीजनिंग कैसे किया था, इंग्लिश कैसे किया, जीए कितने महीनों का किया था। हालाँकि मैंने कोशिश की है कि मेरे क्लासेस में मैं सारे डाउट्स क्लियर करूँ, बट स्टिल वो मैसेजेस मुझ तक आते हैं, वो ईमेल्स मुझ तक अभी तक आते हैं। तो क्यों ना एक डेडिकेटेड सेशन किया जाए इसी के ऊपर और आप सभी के डाउट्स क्लियर किए जाएँ। तो इस सेशन में हम कंप्लीट डिस्कशन करने वाले हैं क्या कुछ रहा था और कैसे मैंने तैयारी की थी और कैसे आप सभी को तैयारी करनी है। बहुत प्रैक्टिकल चीज़ें बताऊँगा, ध्यान से सुनिएगा, बहुत क्विक सेशन रखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो मैंने bank job ज्वाइन क्यों नहीं किया इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। लगभग देखो मुझे पाँच साल हो गए इस इंडस्ट्री में काम करते हुए और हर एक ऑर्गेनाइजेशन अब मुझे जानता है, है ना। हर एक टीचर, हर एक ऑर्गेनाइजेशन से मेरे पास में ऑफर है काम करने के लिए। जितने भी ऑर्गेनाइजेशन के नाम आपने सुने हैं, जिस जिस भी कंपनी के आप मॉक लगाते हो, जिस भी कंपनी से आप जाके पढ़ने वाले हो ना, सुना है जिसका नाम आपने इस इंडस्ट्री में, वो सब मेरे साथ में काम करना चाहते हैं। फिलहाल मैं काम कर रहा हूँ टेक्स्ट बुक के साथ में और इस इंडस्ट्री में मैं काफ़ी आगे आ चुका हूँ अभी लगभग पाँच सालों में। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर मैं एक बिगिनर हूँ, यहाँ पर मैं एक आ, कहते हैं ना कि शुरुआती फेज में हूँ, नहीं, मैं इस इंडस्ट्री में काफ़ी ज़्यादा आगे आ चुका हूँ और अभी मेरा मन यहीं पे लगता है। अगर मैं bank job कर लेता हूँ, मान लीजिए मैंने बैंक ज्वाइन कर लिया, तो मेरा मन नहीं लगेगा वहाँ पे, मैं शायद कुछ दिनों के बाद में उसको छोड़ देता। तो मुझे ऐसा लगा कि शायद बेटर ये होगा कि मैं उसे ज्वाइन ही ना करूँ, क्योंकि मेरा मन यहीं पे है, मैं इवेंचुअली यहीं पे आ जाऊँगा वापस, वहाँ पे जाऊँगा ज़रूर, लेकिन कुछ दिनों के बाद में वापस यहाँ आ जाऊँगा, वहाँ मेरा मन नहीं लगेगा बिल्कुल भी। तो इसलिए मैंने डिसीजन ये लिया था कि अब मैं इस इंडस्ट्री में यहीं पे इसी चीज़ को कंटिन्यू करने वाला हूँ। एंड उसके बाद में बहुत सारी चीज़ें हमने यहाँ पे की, बहुत मेहनत की यहाँ तक पहुँचने के लिए, बहुत सारी क्लासेस की, वो सब कुछ आपको पता है, पिछले पाँच साल से आप मुझे देख रहे हो यहाँ पे। तो बस यही एक रीज़न था बैंक ज्वाइन ना करने का कि इस इंडस्ट्री में काफ़ी अच्छा हम कर चुके हैं और अभी बहुत सारे और भी प्लान्स हैं। देखो पाँच साल काम करने के बाद में ना बहुत सारी चीज़ें आपके दिमाग में आने लग जाती हैं कि अभी ना बहुत ऐसी कमियां नज़र आने लग जाती हैं कि जिनमें थोड़ा सा सुधार की ज़रूरत है। तो आने वाले समय पे वो सारी की सारी चीज़ों पे काम किया जाएगा और बहुत लंबे लंबे प्लान्स भी हैं मेरे पास में। 2027 को लेकर मैं बहुत कुछ सोच रहा हूँ फिलहाल, हालांकि वो सब चीज़ें बाद में डिस्कस करेंगे। अभी हम आ जाते हैं उन चीज़ों के ऊपर कि हर एक सब्जेक्ट की तैयारी मैंने कैसे की थी। तो ये थोड़ा अलग होगा है ना। आ, मेरे जो प्लान्स थे, मेरी जो तरीका था, मेरे जो एग्जीक्यूशंस थे, वो हमेशा अलग रहे हैं आप सब लोगों से, क्योंकि मैंने सिर्फ और सिर्फ एज अ एस्पिरेंट नहीं रहा हूँ। मैंने एज अ एस्पिरेंट इस चैनल को जरूर स्टार्ट किया था, बट मैं शुरुआती फेज से पढ़ा रहा हूँ, तो मुझे पढ़ाते हुए भी लगभग पाँच से सात साल हो चुके हैं। तो मैं कंप्लीटली एस्पिरेंट कभी नहीं रहा कि मैं सिर्फ एस्पिरेंट और सिर्फ पढ़ रहा हूँ। तो मेरे पास में समय बहुत लिमिटेड होता था, तो मैं क्वांट सेक्शन और रीजनिंग को तो इस तरीके से डिजाइन करता था कि मेरे जो क्लासेस रहेंगी उसमें मेरी प्रैक्टिस हो जाया करेगी। और इंग्लिश लैंग्वेज हमेशा मैंने नॉलेज से किया। इंग्लिश लैंग्वेज में मैंने आ, सही बताऊँ तो मैंने कभी नोट्स भी नहीं बनाए, हैंड रिटन नोट्स नहीं है मेरे पास में इंग्लिश के।
लेकिन कभी मेरे इंग्लिश में सेवेंटी परसेंट, एटी परसेंट से नीचे मार्क्स भी नहीं आए। हमेशा प्री एग्जामिनेशन की बात करूँ, हमेशा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी फाइव तक नंबर आए हैं मेरे। मेंस एग्जामिनेशन में भी हमेशा मेरा नंबर आए, वो हमेशा मैंने नॉलेज से किया है। जीए सेक्शन मेरा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, जीए से कभी मैंने इतना ज़्यादा, है ना, कहते हैं ना, लगाव नहीं लगाया। और जीए सेक्शन मैंने हमेशा इस तरीके से कवर करने की कोशिश की थी कि हाँ ये मुझे पूछ देगा एग्जामिनेशन निकालने में, बस इसके अलावा कुछ नहीं। तो लास्ट तीन महीने का मैं कवर करता था और इससे ज़्यादा कुछ नहीं करता था, मैं पूरे साल भर नहीं पढ़ता था। लेकिन आप सभी को ऐसा नहीं करना है, क्योंकि मेरे पास में तो समय नहीं रहता था। मैं तो क्लासेस भी कराता था, नोट्स भी बनाता था उसके साथ में क्वांट सेक्शन के, और बहुत सारी क्लासेस भी डिज़ाइन करता था, है ना, पीपीटीज बनाता था, तो समय नहीं मिल पाता था। तो पूरे दिन भर तो मेरी क्लासेस चलती थी और रात को फिर मैं बैठ के पढ़ता था। जीए सेक्शन थोड़ा सा कर लिया, थोड़ा बहुत इंग्लिश कर लिया और क्वांट के और रीजनिंग के मेंस के क्वेश्चन सॉल्व कर लिए, बस यही चलता था मेरा। हालांकि मेरे जो प्लान्स हैं वो आपके काम नहीं आने वाले हैं, क्योंकि मेरा तो अलग ही तरीका था। आप अपने प्लान्स बनाओ, मैं तो ये कहूँगा, क्योंकि टीचर आपकी हेल्प करेगा सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट। पांच सब्जेक्ट आपके पास में दो दो परसेंट डिवाइड कर दो बस, टीचर्स इतनी ही हेल्प कर पाते हैं, ज़्यादा नहीं कर पाते हैं। सारे के सारे प्लान्स आपको खुद बनाने होंगे कि कैसे आपको इंग्लिश सेक्शन को लेके जाना है, कैसे आपको क्वांट सेक्शन को लेके जाना है। उसकी हेल्प होती है सेशंस के अंदर, कैसे एग्जामिनेशन को अप्रोच करना है उसकी हेल्प होती है हमारे सेशंस के अंदर, जो मैं पिछले पाँच साल से आप सभी के साथ में डिस्कस कर रहा हूँ, है ना। कितने सारे सेशंस दिए मैंने आपको कि कैसे प्लान करना है क्वांट सेक्शन को, कैसे वहाँ पे जाके वन लाइनर से स्टार्ट करना है, तो वो चीज़ें तो बहुत बार डिस्कस कर चुका हूँ मैं, और आने वाले सेशंस में और भी प्लान्स मैं हमेशा डिस्कस करते रहूँगा आप सभी के साथ में। बस कोशिश ये कीजिएगा कि आप बैंक एग्जामिनेशन के लिए पढ़ रहे हो तो बैंक एग्जामिनेशन के लिए ही पढ़ो, है ना, इररिलेवेंट चीज़ें ना पढ़ो, क्योंकि मैं देख रहा हूँ यूट्यूब पे बहुत सारी चीज़ें ना इररिलेवेंट पढ़ाई जाती हैं जिनका रियल एग्जामिनेशन से कोई लेना देना ही नहीं है, है ना। काफ़ी सारे इंजीनियर्स टीचर्स हैं जो इंजीनियरिंग वाले जो थोड़ा बहुत सिलेबस है ना वो भी डिस्कस कर रहे हैं बैंक एग्जामिनेशन के लिए, जिसकी जरूरत नहीं है। मेंस एग्जामिनेशन की बात करूं तो अगर ईजी पेपर आएगा ना तो तीस बत्तीस सवाल आप निकाल लोगे आराम से, अगर आपने ठीक ठाक पढ़ाई की हुई है तो। मॉडरेट लेवल का पेपर आएगा चौबीस पच्चीस सवाल निकालोगे। टफ लेवल का पेपर आएगा ना, बहुत कैलकुलेटिव होगा या बहुत मुश्किल पेपर आ रहा है तो अठारह से बीस नंबर निकलेंगे पचास नंबर वाले में भी। और इसी में सिलेक्शन भी हो रहा है, समझो इस बात को, इसी में सिलेक्शन भी हो रहा है सबका। जिनका सिलेक्शन हुआ है ना लास्ट ईयर, उनके क्वांट सेक्शन में स्कोर पूछना, कोई आपको बताएगा अठारह नंबर पचास में से, कोई बताएगा पंद्रह नंबर, कोई बताएगा बीस नंबर, कोई इक्का दुक्का मिलेगा जो पच्चीस नंबर बताएगा, क्योंकि लास्ट ईयर डिफिकल्ट था एग्जामिनेशन। और रियलिटी भी यही है। तो चीज़ें वो पढ़ो जो आपके एग्जामिनेशन में आने वाली है। जैसे प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में आपको complete one liners arithmetic DI करना होगा। मेंस के लिए ज़्यादा से ज़्यादा आप डीआईज पे फोकस करो, डीआईज के डिकोडिंग के ऊपर फोकस करो, क्योंकि नाम ही वही है डेटा इंटरप्रिटेशन। मेंस एग्जामिनेशन में नाम ही यही है पूरे के पूरे सब्जेक्ट का, डेटा इंटरप्रिटेशन, तो वहाँ पे तो ये पूछा जाएगा, चाहे एस बी I P O हो, चाहे उसके साथ में I B P S P O. तो उन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस करो जो एक्चुअली में एग्जामिनेशन में आती हैं, जिनका थोड़ा सा ज़्यादा एरिया मिलता है आपको स्कोर करने के लिए। एंड प्लान्स आप अपने खुद के बनाओ, मैं तो ये कहूँगा प्लान्स आप खुद के बनाओ, खुद से एग्जीक्यूट करने की कोशिश करो। नहीं बैठ पाता है वो प्लान आपसे तो फिर आप टीचर्स की हेल्प भी लो, जो हम करते ही हैं, सारे टीचर्स आपकी हेल्प करते हैं वीडियो सेशंस में कि कैसे प्लान करना है एग्जामिनेशन को, स्ट्रेटेजी सेशंस होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आप तक डिलीवर की जाती हैं।
तो लगे रहो, मेहनत करते रहो, सिलेक्शन की ज़िद है तो हम आपके लिए रेडी है यहाँ पे। अगर आप लोग रेडी हो सिलेक्शन के लिए तो हम लोग भी रेडी हैं। और इस इंडस्ट्री में ही काम करने का प्लान है मेरा, इसलिए मैंने bank job को ज्वाइन नहीं किया था, अदरवाइज मैं ज्वाइन कर लेता उसको। चलिए, तो मेरे ख्याल से अभी आपके डाउट्स क्लियर हो गए होंगे कि क्या कुछ किया था, क्या कुछ रहा है। बैंक ऑफ बड़ौदा मुझे अलॉट हुआ था बट uh, मैंने ज्वाइन नहीं किया उसे, एंड अब इस इंडस्ट्री में हूँ और इसी में मैं कंटिन्यू करने वाला हूँ। सो फिलहाल के लिए सिर्फ इतना ही, नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। अगर आपके पास में कोई और डाउट भी है या कोई और सवाल आप पूछना चाहते हो तो इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप पूछ लीजिएगा, यहाँ पे मैं पूरी कोशिश करूंगा आपके सारे डाउट्स क्लियर करने की। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you.